Hello friends, welcome to current update. दोस्तों यहाँ पे मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती के रिगार्डिंग बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। तो न्यूज़पेपर में आई हुई अपडेट है, लेकिन उसको होम डिपार्टमेंट जो एमपी का ट्विटर हैंडल है उसने कंफर्म कर दिया है। तो ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म न्यूज़ है कि आप लोगों को जो एग्जाम होगा वो ऑफलाइन होने वाला है। जो पूरी खबर क्या है, पोस्ट क्या है, सारी चीज़ें मैं बात करूंगा कि पूरी की पूरी न्यूज़ क्या है। आगे बढ़ने से पहले चाहूँगा आप हमेशा एक तरह प्यार दिखाते हो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पे मैं आपको आने वाले एग्जाम जितने भी एमपी एग्जाम्स हैं उसके लिए जो भी इंपॉर्टेंट स्टेप्स है वो वहाँ पे मैं डालता रहता हूँ। तो वहाँ से आप लोगों को बहुत सारे अपडेट्स मिल जाएंगे। तो नीचे टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्विटर हैंडल, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं होम डिपार्टमेंट आप एमपी का है। ठीक है, आ, आप लोग थोड़ा सा वीडियो को रेजुलेशन बढ़ा लीजिएगा, चीज़ें अच्छे से आप लोगों को दिखेंगी। तो यहाँ पे निजी कंपनी को भर्ती के लिए पीएचक्यू ने टेंडर भी जारी कर दिया। तो यहाँ पे पीएचक्यू यानी कि पुलिस जो हेडक्वार्टर है वो इस बार पीवी से अपना एग्ज़ाम नहीं कराने वाला है। ठीक है, तो इसके लिए जो कंफर्म है यहाँ पे आ चुका है कि पीवी पुलिस कांस्टेबल के एग्ज़ाम नहीं करने वाला है, यहाँ पे निजी कंपनी से कराया जाएगा। अब निजी कंपनी कौन सी हो सकती है, जैसे कि टीसीएस कराती है, अन्य जो निजी कंपनियां होती है वहाँ पे टेंडर दिया जाएगा। तो आप लोगों को उसके थ्रू पता चलेगा कि इसकी निजी कंपनी कौन सी है जिसका एग्ज़ाम कराएगी। लेकिन देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो हरिभूमि पर न्यूज़ आई हुई है इसको भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, उसको डिटेल में बताता हूँ कि क्या आया हुआ है। देख सकते हैं देश में पहली बार हो रहा है जहाँ पे आ, कोई भी निजी कंपनी इसका एग्ज़ाम कराएगी। ठीक है, तो पीवी से नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए हरिभूमि की न्यूज़ है, आर्टिकल है, यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ। भर्ती में फर्जीवाड़े के विवाद के बचने के लिए पुलिस मुख्यालय ने निकाला नया रास्ता। देखिए नया रास्ता क्या है इनका, ये एग्जाम पीवी से न कराकर निजी कंपनियों को भर्ती के लिए पीएचक्यू ने टेंडर भी जारी कर दिया है। तो पीएचक्यू ने टेंडर जारी कर दिया है, आपको पीएचक्यू की जो वेबसाइट है वहां पे मिल जाएगा टेंडर। ठीक है, तो ये कौन सी निजी कंपनी कराएगी। लेकिन एक चीज़ और बता दूं, इसके एग्जाम जो होने वाले हैं वो ऑफलाइन होने वाले हैं। अब देखिए एक चीज़ और कंफर्म कर दूं, अगर पुलिस कांस्टेबल का जो एग्जाम है ये आप लोगों का अगर ऑफलाइन होता है तो एमपीएसआई का जो एग्जाम होगा वो भी ऑफलाइन होगा। ठीक है, तो ये बात हंड्रेड परसेंट फिक्स है कि आप लोगों का एमपीएसआई का 2023 का नोटिफिकेशन बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। चुनाव का साल है, इस बार हंड्रेड परसेंट आएगा और उसका एग्जाम भी आप लोगों को ऑफलाइन ही देखने को मिलने वाला है। क्योंकि अगर यहाँ पे कांस्टेबल का एग्जाम ये लोग अगर पीवी के थ्रू नहीं कराते हैं, ऑफलाइन होगा, तो ऑफलाइन किस तरीके से होगा, तो डिस्ट्रिक्ट वाइज ऑफलाइन भी एग्जाम होगा। अब देखिए यहाँ पे देश भर में पहली बार मध्य प्रदेश पुलिस में भर्ती करेगी निजी कंपनी सात हज़ार पाँच सौ पद। तो देखिए सात हज़ार पाँच सौ पद पर इसका नोटिफिकेशन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा पुलिस कांस्टेबल का। पीएचक्यू ने कर्मचारी चयन बोर्ड को उससे किया इनकार, यानी कि जो आपका पीवी का नाम आ, जो बदल चुका है, यहाँ पे कर्मचारी चयन बोर्ड हो चुका है, तो दूसरे फेज की भर्ती के लिए नया प्रोग्राम। ठीक है, अब यहाँ पे जो दूसरे फेज की भर्ती आपको बता दूं कि इसका जो पेपर होगा वो निजी कंपनी कराएगी। ठीक है, इसका सारांश बता देता हूँ, समरी जो भी है, इसका पेपर निजी कंपनी कराएगी और इसके बाद जो फिजिकल होगा वो दौड़ कूद वो सारी चीज़ें भी निजी कंपनी कराएगी। तो पीएचक्यू के पास कुछ नहीं होगा और इसका कहना ये होगा कि हम इससे जो भी मतलब गलत तरीके से कोई भी भर्ती प्रक्रिया नहीं होगी, प्राइवेट बॉडी के हाथ में होगा तो सारी चीज़ें आप फर्जीवाड़ा नहीं होगा। बट देखिए क्या होता है आगे, इसकी प्रोसेस क्या होगी, ठीक है। और मैं कुछ चीज़ें आप लोगों को और बता देता हूँ, <clears throat> ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप लोग ये देख सकते हैं 30 के बजाय 35 साल की उम्र में भी युवाओं की होगी होमगार्ड में भर्ती। तो यहाँ पे जो मैक्सिमम एज है वो भी यहाँ पे बढ़ाई जा रही है, 35 ईयर की जा रही है, तो ये बेनिफिट आपको मिलेगा। और एक चीज़ और कंफर्म कर दूँ, ये पूरी भारत के लिए भर्ती होती है तो यहाँ पूरे भारत से लोग इसका एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। अब देखिए जो नेक्स्ट पेज में इसी के लिए रिगार्डिंग आया हुआ है, जहाँ पे ऑफलाइन एग्ज़ाम होने वाला वो चीज़ों को यहाँ पे समझाया गया है। तो देखिए पुलिस भर्ती में फर्जीवाड़े की शिकायत के बाद काफ़ी किरकिरी भी हुई थी, जिसके बाद पुलिस मुख्यालय को सफाई देनी पड़ी थी। निजी कंपनी को भर्ती के लिए पीएचक्यू ने टेंडर जारी कर दिया है। खासतौर से पुलिस विभाग ने दूसरे फेज में होने वाली भर्ती में निजी कंपनी को जिम्मेदारी दी जाएगी। परीक्षा के बाद परिणाम जारी करना और फिजिकल टेस्ट भी निजी कंपनी के हाथों में होगा, ठीक है। और पुलिस मुख्यालय का दावा है कि परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र जिलों में भेजे जाएंगे, यानी कि आप लोगों के जो डिस्ट्रिक्ट वाइज होगा, ठीक है, तो आप लोगों के डिस्ट्रिक्ट में इसका पेपर्स आएंगे और ऑफलाइन एग्जाम होगा तो डिस्ट्रिक्ट वाइज होगा। यहाँ पे पीबी जो एग्जाम कराता है कि आपको भोपाल इंदौर जाना पड़ता है, तो ऐसा नहीं होगा, एक दिन में इसके एग्जाम कंडक्ट करा दिए जाएंगे क्योंकि ऑफलाइन पेपर होने वाला है, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए, पुलिस मुख्यालय का दावा है कि परीक्षा प्रश्न पत्र जिलों में भेजे जाएंगे। इसके लिए बक्सों पे जीपीएस लगा होगा, यानी कि जीपीएस होगा। इसके अलावा ट्रैकिंग पीएचक्यू से की जाएगी। यदि किसी प्रकार की छेड़छाड़ होती है तो 5 मिनट में अलर्ट मैसेज मिल जाएगा। इसके अलावा परीक्षा सेंटर में जैमर की व्यवस्था भी पीएचक्यू ही करेगा। खास बात यह है कि प्रश्न पत्र की छपाई की जिम्मेदारी निजी कंपनी के पास होगी, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए इस तरीके की सारी चीज़ें होने वाली है, तो आप लोग तैयार रहिए, आप लोगों को इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिए, वहाँ पे आप लोगों को मैं पूरा पटवारी और MP Police Constable सभी एग्जाम जो एमपी के होने वाले उसके लिए यहाँ पे पूरे अपडेट देता हूँ। और जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं वहाँ पे एकदम टाइम टू टाइम मिल जाता है और आप लोग की अच्छी खासी तैयारी भी उसके थ्रू होती रहेगी। और पेपर में क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।